हे एवरीवन तो आज हम शेयर करने जा रहे हैं एक बहुत ही टेस्टी खास्ता बिस्किट की रेसिपी और ये बिस्किट मैं बिना ओवन के बनाने वाली हूँ फ्रेंड्स और ये बहुत ही टेस्टी और यम्मी सा बन के रेडी होती है और इसे हम naankhatai भी बोलते हैं और ये बहुत ही आसानी से आप बना सकते हैं फ्रेंड्स और बहुत ही इजी तरीका मैं बताने वाली हूँ और इसे मैं बनाऊँगी कढ़ाई में और ये बहुत ही क्रिस्पी बन के रेडी होती है। तो अगर मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए इस बिस्किट को हम बनाते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे बड़ा सा बाउल ले लेंगे और उसके बाद यहाँ पे हम लिए हैं घी। तो ये चार चम्मच मैं घी ली हूँ। तो आपको पूरा ज़्यादा मेल्टेड घी नहीं लेनी है, थोड़ा सा जमा हुआ घी लेनी है। तो इस तरीके से हम इसमें डाल देंगे और उसके बाद एक छन्नी ले लेंगे और इस तरीके से हम डाल देंगे आधा कप इसमें हम चीनी। तो मैं चीनी को पहले से ही पीस के रखी हुई थी, तो इसको हम छान लेंगे इस तरीके से। तो सभी चीज़ों को छान करके आप बनाएंगे ना तो बहुत ही अच्छे से बन के रेडी होती है। तो इस तरीके से हम छान लेंगे, आप देख सकते हैं। और उसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे चम्मच या मिक्सर से इसको हम मिक्स करेंगे। तो आपको इसको मिक्स करना है तीन से चार मिनट के लिए। आपको यहाँ पे बहुत ही अच्छे से मिक्स करना है फ्रेंड्स, ताकि ये जब तब तक ये मिक्स करना है जब तक ये इसका कलर चेंज ना हो जाए, पूरा वाइट ना हो जाए। तो इस तरीके से आपको मिक्स कर लेना है फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं। तो जैसे जैसे आप मिक्स करेंगे ना वैसे वैसे इसका कलर चेंज होते जाएगा। आप देख सकते हैं एकदम क्रीमी सा टेक्सचर इसमें आना शुरू हो चुका है। तो इसी तरीके से आपको मिक्स करते रहना है फ्रेंड्स। इस तो आपको इसी तरीके से मिक्स करते रहना है। आप देख सकते हैं फ्रेंड्स बहुत ही अच्छे से मिक्स हो गया है और वाइट सा इसका कलर चेंज हो गया है। तो फ्रेंड्स यही इस बिस्किट को ना आप ऑयल में भी बना सकते हैं, बट घी में बनाने से ना इसका टेस्ट बहुत ही अच्छी आती है, बहुत ही यमी सा बन के रेडी होती है फ्रेंड्स। तो आप एक बार बना लेंगे ना तो आपको बार बार बनाने का मन करेगा ये बिस्किट खाने का, बहुत ही ये टेस्टी बन के रेडी होती है और बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है। तो आप देख सकते हैं इसका टेक्सचर बहुत ही अच्छे से मिक्स हो गया है, एकदम क्रीमी सा टेक्सचर आ गया है फ्रेंड्स और एकदम वाइट सा हो गया है। तो ये बिल्कुल आ, मतलब मिक्स के होके रेडी हो गया है। उसके बाद हम इसको अलग हटा देंगे आ, मिक्सर को और फिर से हम छन्नी ले लेंगे। और यहाँ पे हम डाल रहे हैं एक कप मैदा। तो आप मैदा की जगह आटा भी ले सकते हैं गेहूं का, उससे भी बहुत ही अच्छी बनती है। और उसके बाद यहाँ पे हम ले रहे हैं आधा कप यहाँ पे बेसन। तो सभी चीज़ों को इसमें हम डाल देंगे और उसके बाद हम इसको हम क्या करेंगे, छन्नी से छान लेंगे। तो आप चाहें तो बिना छन्नी से भी छाने हुए बना सकते हैं, बट छन्नी से छानने के बाद बहुत ही अच्छे से आ, मतलब बिस्किट बनती है। आप देख सकते हैं थोड़ा बहुत इसमें रह जाता है तो निकल जाता है आसानी से। और उसके बाद इसमें हम डाल रहे हैं सूजी। तो सूजी हम डाल देंगे यहाँ पे दो चम्मच। तो इस तरीके से जो खाना खाने वाला जो चम्मच होता है ना उससे हम डाल रहे हैं दो चम्मच। तो इसमें हम डाल रहे हैं आधी छोटी से कम यहाँ पे सोडा और आधी छोटी से कम यहाँ पे बेकिंग पाउडर। तो दोनों की इसमें हम डाल देंगे दोनों चीज़ और अच्छे से यहाँ पे हम मिक्स कर लेंगे। तो पहले हम चम्मच से मिक्स कर लेंगे फ्रेंड्स, उसके बाद हम हाथ से मिक्स करेंगे। तो पहले इस तरीके से आपको मिक्स कर लेना है फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं।
और आपको अभी इसमें कुछ नहीं डालना है, आपको मैं बताऊंगी कब डालना है। पहले हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे उसके बाद। तो इस तरीके से आपको मिक्स करते रहना है। उसके बाद हम हाथ से मिक्स कर लेंगे फ्रेंड्स। हाथ से होता है ना, बहुत ही अच्छे से मिक्स होता है। तो इस तरीके से पहले आपको दबाते हुए नहीं मिक्स करना है, बस हल्के हाथों से आपको इसको अच्छे से मिक्स करना है। आपको ये नहीं है कि हम इसको दबाते हुए मिक्स करें, ऐसा नहीं है। थोड़ा सा हल्के हाथों से आपको यहाँ पे मिक्स कर लेना है। तो आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से मिक्स हो गया है। और उसके बाद इसमें हम इसमें हम डाल देंगे दूध। तो यहाँ पे मैं एक चम्मच में डाल रही हूँ अभी, एक से दो चम्मच। उसके बाद हम मिक्स कर लेंगे फिर। तो आपको एक बार में दूध ऐड नहीं करना है और दूध आपको कच्चा नहीं डालना है और ना ही ज़्यादा गर्म डालना है, आपको नॉर्मल दूध यहाँ पे ऐड करना है। तो इस तरीके से आपको आ, मतलब थोड़ा-थोड़ा दूध डाल करके आपको अच्छे से यहाँ पे एक डो के फॉर्म में लाना है और इसी तरीके से आपको हल्के हाथों से इस तरीके से मिक्स करते जाना है। और आपको एक बार में डाल देंगे दूध ज़्यादा तो ये गीला हो जाएगा, तो फिर बिस्किट अच्छी नहीं बनेगी। तो यहाँ पे मैं फिर से एक चम्मच से एक से दो चम्मच यहाँ पे मैं डाल रही हूँ। उसके बाद फिर से हम मिक्स कर लेंगे। तो आपको दूध डाल करके मिक्स करना है, फिर आ, मतलब दूध डाल करके ऐसे मिक्स करते रहना है। तो आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से ये आ, मिक्स हो रहा है और बहुत ही अच्छे से ये डो के फॉर्म में आना शुरू हो चुका है। तो धीरे धीरे आप जैसे जैसे मिक्स करेंगे ना वैसे वैसे ये आ, एक डो के फॉर्म में आ जाएगा। और आप देख सकते हैं इसका कलर चेंज हो गया है। तो ये बहुत ही अच्छे से ये रेडी हो गया है और इस तरीके से हम इसको एक डो बना लेंगे और बहुत ही आसानी से ये डो बन के रेडी हो जाता है फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं। और इसी तरीके से हम इसको हम बना कर रेडी कर लेंगे। और उसके बाद हम क्या करेंगे, इस ये बिल्कुल रेडी हो गया है बिस्किट बनने के लिए। उसके बाद हम हाथ को अच्छे से धो लेंगे और उसके बाद हम बिस्किट बनाएंगे। तो इस तरीके से आपको प्लेट या थाली ले लेना है और आ, मतलब अच्छे से यहाँ पे घी लगाकर बटर पेपर हम लगा देंगे इस तरीके से। और लगा करके ऊपर से भी हम घी लगा देंगे ताकि जो इसमें बिस्किट है ना चिपके नहीं। तो बहुत ही अच्छे से चारों तरफ अच्छे से आपको घी लगा करके और आपको यहाँ पे सेट करना है। तो आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से ये सेट हो गया है। और उसके बाद इसको हम साइड पे रख देंगे और उसके बाद हम यहाँ पे बिस्किट बना लेंगे। तो उसके बाद हम चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो आपको थोड़ा सा मिश्रण ले लेना है इस तरीके से, जैसे नींबू होता है ना उसी आकार को आपको लेना है। और इस तरीके से पहले आपको इस तरीके से दबाते हुए आपको लड्डू बनाना है और बहुत ही अच्छे से ये बन के रेडी हो जाता है फ्रेंड्स। आप देख सकते हैं बहुत ही चिकना बनकर बनता है। और लड्डू बना करके हल्के हाथों से आपको दबा देना है। और आप देख सकते हैं इस तरीके से आपको दबाना है, आपको ज़्यादा दबाना नहीं है, नहीं, नहीं तो ये पतला बन जाएगा, थोड़ा हमें मोटा ही चाहिए। तो इस तरीके से आपको दबा देना है। और ये साइड से क्रैक्स आ रहा है ना, तो ये हमें ऐसे ही चाहिए। तो ये एक बन के रेडी हो गया है और दूसरा भी हम उसी तरीके से बना लेंगे।
आप यहाँ पे बड़ा या छोटा बना सकते हैं। तो ये आप मैं जो साइज़ के बनाई हूँ ना, उस तरीके से भी बना सकते हैं। और छोटा बनाएंगे ना तो ये फूलता है, जैसे आप बनाएंगे ना तो ये फूल जाएगा। तो इस तरीके से आपको छोटा या बड़ा आप अपने हिसाब से बना सकते हैं, आप चाहे तो बड़ा भी बना सकते हैं। तो इस तरीके से अब मैं बनाकर रेडी कर ली हूँ। तो एक एक करके मैं सभी बिस्किट को यहाँ पे मैं रेडी कर ली हूँ। आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से बन के रेडी हुआ है फ्रेंड्स। और आप देख सकते हैं अभी ये छोटे छोटे दिख रहा है, बाद में जब ये बन के रेडी होगा ना तो थोड़ा सा ये फूल जाएगा और बड़ा भी हो जाएगा। उसके बाद ऊपर से हम थोड़ा सा पिस्ता लगा रहे हैं इस तरीके से। आप चाहें तो ये यहाँ पे बादाम कट करके लगा सकते हैं। तो इस तरीके से हम लगा करके चलिए गैस की तरफ चलते हैं। तो यहाँ पे आपको यहाँ पे कढ़ाई ले लेना है मोटे तली के, और यहाँ पे हम डाल रहे हैं नमक। तो इस तरीके से आपको नमक डाल देना है और बहुत ही अच्छे से आपको कढ़ाई गर्म होने के लिए रख देना है। पहले से मैं रखी हुई थी तो बहुत ही अच्छे से गर्म हो गया है। और उसी के ऊपर हम डाल देंगे एक प्लेट। तो आप चाहें तो इसमें स्टैंड डाल करके आप डाल सकते हैं। तो मैं इसी तरीके से बिना स्टैंड के बना रही हूँ और इसको हम ढक देंगे। और उसके बाद हम इसको ढकने के बाद हम एक घंटे के बाद हम देखेंगे। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, एक घंटा हो गया है और ये कितना टेस्टी सा बन के बिस्किट रेडी हो गई है और इसमें कलर भी बहुत ही प्यारा आया है। और यहाँ पे गैस का फ्लेम हम ऑफ करके और इसको हम ठंडा कर लिए पहले से। और ये आप देख सकते हैं ये कितना क्रिस्पी और खास्ता बन के रेडी हुआ है और ये बहुत ही टेस्टी बन के रेडी हुआ है फ्रेंड्स। तो आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही अच्छी बनती है ये बिस्कुट। और मैं यहाँ पे अच्छे से सजा ली हूँ एक प्लेट में और मैं आपको तोड़ के भी दिखाऊंगी इसका टेक्सचर बहुत ही ये खास्ता बन के रेडी हुआ है। तो आप देख सकते हैं ये देखने में ही लग रहा है कितना खास्ता बन के रेडी हुआ है। तो अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thanks for watching.